जय श्री कृष्णा दोस्तों, तो आज हम आपके साथ शेयर करेंगे राधा कृष्ण की एक छोटी सी प्रसंग। आखिर क्या अंतर है राधा और रुक्मिणी में? राधा और रुक्मिणी में से माँ लक्ष्मी का अवतार कौन है? क्या राधा और रुक्मिणी एक ही हैं? तो चलिए इस वीडियो के माध्यम से हम जानते हैं। और अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो इसके कई कारण हैं। नंबर एक, सबसे बड़ा अंतर ये है कि माता रुक्मिणी श्री कृष्ण की पत्नी है और राधा श्री कृष्ण की प्रेमिका। पुराणों के अनुसार ब्रह्मा जी ने बचपन में ही श्री राधा और श्री कृष्ण का विवाह करा दिया था, लेकिन आजीवन श्री राधा श्री कृष्ण के प्रेमिका के रूप में जानी गईं और श्री रुक्मिणी श्री कृष्ण के पत्नी के रूप में। नंबर दो, श्री राधा और रुक्मिणी के जन्म का अंतर। दूसरा सबसे बड़ा अंतर ये है कि जहाँ रुक्मिणी सांसारिक रूप से माता के गर्भ से पैदा हुई थी, वहीं दूसरी ओर राधा एक कमल के पुष्प से उत्पन्न हुई थी। नंबर तीन, श्री राधा और रुक्मिणी में से लक्ष्मी कौन है? महाभारत के अनुसार जब युधिष्ठिर ने भीष्म पितामह से पूछा राधा और रुक्मिणी में क्या अंतर है, तो उस समय भीष्म पितामह ने बताया कि राधा गोलोक में लक्ष्मी का स्वरूप है और वैकुंठ में लक्ष्मी का स्वरूप स्वयं रुक्मिणी है। नंबर चार, पदवी। माता रुक्मिणी शहरी स्त्री थी, एक राजा की पुत्री और द्वारिकाधीश की पत्नी, लेकिन इसके बावजूद भी सभी उन्हें माता रुक्मिणी कहा करते हैं। लेकिन श्री राधा एक गांव में जन्मी हुई स्त्री थी, न ही उनका विवाह राजा के साथ हुआ और न ही वो राजा की पुत्री थी, लेकिन फिर भी उन्हें सभी भक्त उन्हें रानी कहते हैं और उन्हें राधा रानी के नाम से जाना जाता है। नंबर पाँच, धर्म। जहाँ माता रुक्मिणी ने श्री कृष्ण से विवाह किया और आजीवन पत्नी धर्म का निर्वाह किया, वहीं श्री राधा रानी ने कृष्ण से अनंत प्रेम किया और आजीवन प्रेमिका का हर धर्म निभाया। नंबर छः, साक्षी। राधा रानी के साथ श्री कृष्ण ने अपना बचपन बिताया और राधा रानी के साथ रास किया। श्री राधा श्री कृष्ण के बचपन की साक्षी मानी जाती हैं और इस प्रकार रुक्मिणी ने श्री कृष्ण से विवाह किया और द्वारका में बहुत ही समय बिताया, इसलिए रुक्मिणी को द्वारका का साक्षी माना जाता है। नंबर सात, प्रमुख अंतर। सबसे प्रमुख अंतर ये है कि श्री कृष्ण रुक्मिणी में समाये हुए हैं और श्री कृष्ण में राधा समाई हुई है। रुक्मिणी श्री कृष्ण की दैहिक स्वरूप हैं, वहीं राधा श्री कृष्ण के आत्मीय स्वरूप हैं। राधा संपूर्ण जगत की स्वामिनी है। राधा से ही माता पार्वती, माता सरस्वती और लक्ष्मी उत्पन्न हुई हैं और लक्ष्मी से उत्पन्न हुई हैं रुक्मिणी। अर्थात गोलोक स्वामिनी राधा लक्ष्मी का ही अंश हैं। राधा और रुक्मिणी में इतने अंतर होने के बावजूद भी दोनों एक हैं। अगर ये कहानी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। कहानी सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।